हेलो फ्रेंज दिश इज एस्पिशिंग एंड वल्कम टू इश्माटर एवरी डे प्यारे दोस्तों बात करेंगे बेड सेकंड सेमेस्टर एकॉरडिंग टू कानपूर उनिवर्सटी ठीक है अभी जो सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट आया है उसमें बच्चों को बहुत प्र मेंन रही किए उसके कॉर्डिंग मार्टनहीं दिए गया है ठीक है और तो अब आपके छेएंगा किसे हम अपने कोप्य कैसे का रिच हक्रैं या हमारे मार मार्क काईसे बढ़ेंगे या बैक में पर फोर्म डालें क्या करें क्या का ना करें तो इन सब पॉइंट पर हम बात करेंगे आपको पूरी तरीके से हम संतुष्ट करेंगे ओके और मुझे बूलने में बहुत तकलीफ हो रही है मुझे थोड़ा च्छाले बगरा हो गया है तो आपको थोड़ा सा अर्जेस्ट करना पड़ेगा वीडियो बनाना बहुत जरूरी था क्योंकि मैं एक एक बच्च सेमस्ट का आपको रिजल्ट आया है उसमें बहुत सारे बच्चों की जो फिजकल साइंस में मार्क्ष है वो बहुत कम है जैसे इस बच्चे के पचचत्र में 24 नमबर हैं ठीक है पचकत्रम अगर आपके 25 नमबर होते हैं तब आप पास हो जाते हैं लेकिन यहीं 25 से कम होते तब आप फेल हो जाते हैं जैसे कि बचा यहां पर फेल है फिजिकल साइंस वाले बहुत सारे बच्चे में कह रहे हैं कि सर मैंने तो मेरे तो पूरे 65 कोश्यंज एकदम कता ही राइट हैं या मेरे 60 कोश्यंज बिलकुल राइट हैं 5500 राइट हैं लेकिन मुझे 35 नमबर मिले मुझे 40 मिले मुझे 32 मिले मुझे 30 मिले इस तरीके से माक्ष दिये गए है यह बहुत गलत हुआ है इस्ट्रेंच के साथ और इसका आगे का प्रॉसेस जानते हैं और कुछ जाएसे बच्छे का results है इनको जो है फिजका साइंस में 29 नमर मिले हैं हालांके इनकी back नहीं लगी है और ये बच्चा है इसके marks है 37 इस तरीके से कह सकता है कि average marks सब को दिये गए हैं आई ये आते हैं point पर क्या के रभम क्या कर सकते हैं प्यारे दोस्तों दो चीजे होती है एक तो होता है आपका scrutiny form क्या होता है scrutiny form होता है दोसरा back paper form होता है क्या back paper form होता दो चीजे होती है कि यदि अपका जो result आया है उससे संतुष्ट नहीं है आप किसी subject के copy को check करना चाहते हैं किसी subject की copy को read check करना चाहते हैं तो आप scrutiny form डल डाल वकते हैं ठीक है इससे क्या होगा कि आपकी जो copy रहेगी वो दुबारा से चेक की जाएगी विधो तरीके से यदि आपके marks बढ़ने होंगे तो scrutiny में बढ़ जाएंगे और माल लिजे कोई question अगर कोई extra marks में लगया है तो घट भी सकते हैं हलांकि घटने के 0.01% chances होते हैं बढ़ने के आपके ज्यादा chances होते हैं back paper उनके लिए होता है जो बच्चे fail हो जाते हैं जिनका fail लिखकर क्या आता है उन्हें back paper डालना ही होता है ओके ये process होता है अब जैसे क्या होगा जिन बच्चों को ये लगता है कि हमारे physical science में questions ज्याद सही थे हमको marks कम मिले हैं उन्हें क्या करना चाहिए उन्हें scrutiny form डालना होगा scrutiny form जो है वह जो यूणिवर्सिट्टी की official website है उसी पर आजाएगा उससे हम आपको अभगत करा देंगे जब भी ओ फॉर्म आएगा जब भी result आता है उससे 10 या 12-15 दिन के अंदर scrutiny form देखने को मि आपकी result आया है 10-12 दिन में आपका scrutiny form आ जाएगा ठीक है आप लोग क्या करेंगे scrutiny form भरेंगे अपना ठीक है जितने सर्जेक्ट में आपको लगता है कि आपके marks कम हैं आप उनका scrutiny form भर देंगे यदि आप 100% से ओर हैं कि मेरे 65 questions सही हैं और मुझे 35 नमबर मिले या 40 नमबर मिले ठीक है तब ही आप scrutiny form भरिएगा ठीक है जिनको लगता है कि मेरे questions ज्यादा सही है marks बहुत कम मिल रहें तो आप scrutiny form भर सकते हैं इससे आपकी copy पुना चेक होगी और यदि marks आपके वास्तों में गलत आपको दिये गए हैं तो वो आपको बढ़कर के marks इसमें मिल जाएंगे ये होता है आपका copy रीचे कराने का process अब जो scrutiny form आएगा वो हम जैसे ही आएगा हम व कौन से भी फिल कर सकते हैं या कैफे पर जाकर के form फिल कर सकते हैं कहीं से भी करवा सकते हैं ठीक है उस form को फिल करवा दीजेगा फीस उसके लिए कुछ आपको देनी होगी वो फीस आप पे कर दीजेगा अब अगर बात आती है back paper की तो जिन बच्चों का फिल लिखके आरहा है उन्हें back paper डालना होगा back paper डालने का मतलब यह है कि जब आप back paper डाल देते हैं तो आपको दुबारा से उसी subject का paper देना होता है पेपर कब होगा कहा होगा पेपर जो बच्चे अब फर्स सेमेस्टर में अडिमेशन ले रहे हैं जब उनका सेकंड सेमेस्टर होगा तो जिस दिन उनका पेपर होगा उसी दिन आपका भी पेपर होगा ठीक है उनके साथ ही पेपर होगा और जिस मोड में उनका पेपर होगा हलनकी होगा नहीं objective होगा तो आपका भी subjective होगा उनका objective हो रहा है तो आपका भी paper objective होगा उनके साथ ही आपको भी अपना exam देना होगा यह होता है back paper अब जैसे की main problem यहां भी बच्चों को physical science में आ रही है तो physical science वाले बच्चे अपना recruiting form भी डाल सकते हैं यदि आप उससे भी satisfy नहीं है तो आप अपना back paper भी डाल सकते हैं ठीक है दोनों option आपके पास हैं तो यदि आपको लगता है कि मेरे वास्तों में मांक्स जो है कि बढ़ने चाहिए साथ सही है नंबर मुझे कम मिले हैं अगर आप 100% से और हैं तो आप अपना scrutiny form जरू डाल दीजेगा अभी 10-12 द आपके मांक्स बढ़ जाएंगे यदि आपको लगता है तो ठीक है बैक पेपर जिन बच्चों का फिल लगके आ रहा है वह अपना back paper डाल करके दुबारा एक्जम दे सकते हैं यह इसका complete process है यदि थोड़े problem होने की बज़ेशन में कुछ ना अगर प्रॉपर समझा पाया ह कोई आप डाउट रहा गया होता आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और थर्ड समेस्टर की क्लास से चल लाई है पेट कंटेंट आप अगर लेना चाहें तो इसके लिए आप हमें इस नमबर पे 9628182649 इस नमबर पे WhatsApp मैसेजर के नोट्स की इंफरमेशन आप ले सकते ह हैं और अपने पढ़ाई शुरू कर सकते हैं टैंसन वाली बात नहीं है इस कूटने फॉर्म डालने से भी माक्स नहीं बढ़ते तो बैक पेपर देखर क्या अपने माक्स बढ़ा सकते हैं ठीक है तो इसके बाद कोई भी अगर डाउट रह जाता है तो कमेंट वाक्स में छ